आदर्निय प्रधानमंत्री जी आपको नमश्कार सादर प्रणाम आज मैं बेहद व्यत्थित हूँ और मैं सीधे आप से बात करना चाहता हूँ अगर मुझसे कोई हिमाकत हो जाए कोई भूल हो जाए तो मुझे माफ कर दीजिएगा दिल्ली में अगले हफ़ते से घर घर राशन पहुंचाने का काम शुरू होने वाला था मतलब अब एक गरीब आदमी को राशन लेने राशन के दुकान पे धक्के नहीं खाने पड़ते बलकि सरकार बढ़िया तरीके से अच्छे राशन पैक करके उसके घर भिजवाती सर्टे से ये शुरू होने वाला था ये करांतिकारी कदम होने वाला था और अचानक आपने दो दिन पहले इसको रोक दिया क्यूं सर आपने ऐसा क्यूं किया पिछले 75 साल से इस देश की गरीब जनता राशन माफिया का शिकार होती आई है पिछले 75 सालों से हर महीने फाइलों में जनता के नाम का राशन जारी होता है पर उनको मिलता नहीं है अधिकांश राशन चोड़ी हो जाता है ये राशन माफिया बहुत ताकतवर है सर बहुत ताकतवर आसे 17 साल पहले मैंने इस माफिया के खिलाफ आवाज उठाई थी इस माफिया को ललकारने की हिम्मत की थी तब मैं दिल्ली की जुग्यों में केंजियों में काम किया करता था उन जुग्यों में गरीबों को उनका राशन नहीं मिलता था उनका राशन चोरी हो जाता था तब हमने हिम्मत की गरीब लोगों को उनका राशन दिल्वाने की नतीजन हम पर साथ बार खतरनाक हमले हुए और एक बार तो इन लोगों ने हमारी एक बहन का गला काट दिया लेकिन भगवान के दिया से वो बच गई उस वक्त तब मैंने कसम खाई थी कि इस वेवस्था को अपने जीवन में कभी ना कभी जरूर ठीक करूँगा तब तो दूर दूर तक सपने में भी निसोचा था कि एक दिन दिली का सीम बन जाओंगा पर कहते हैं न कि जब आप निस्वार्थ भाव से कोई संकल्प करते हैं तो उपर वाला भी अपने तरीके से आपका संकल्प पूरा करने में मदद करता है इस ब्रह्मान्ड की सारी शक्तियां आपकी मदद करती है इस राशन माफिया के तार बहुत उपर तक हैं सर 75 साल में आज तक कोई सरकार इस माफिया को खतम करने की हिम्मत नहीं कर पाई दिली में पहली बार एक सरकार आई है जिसने ये हिम्मत दिखाई है अगर ये घर-घर राशन विवस्था लागू हो जाती ना सर ये राशन माफिया खतम हो जाता पर देखिए ये राशन माफिया कितना ताकतवर निकला दिली में ये योजना अगले हफते से लागू होने वाली थी और एक हफ़ता पहले इन्होंने इसको खारज करवा दिया आपने ये कहके हमारी स्किंग खारज की है कि हमने केंदर सरकार से इसकी एप्रूवल नी ली ये गलत है सर हमने एक बार नी पाँच पाँच बार आपकी एप्रूवल ली है यह रही सारी चिठिय है केंदर सरकार को हमने इतने सारे खत लिखके बताया कि हम ये योजना दिली में लागू करने जा रहे कानूनन हमें दिली में ये स्कीम लागू करने के लिए केंदर सरकार की कोई अप्रूवल लेने की जरूरत नहीं है कानूनन इस स्कीम को लागू करने के लिए राज्य सरकार पूरी तरह से सक्षम हैं लेकिन हम केंद्र सरकार के साथ किसी तरह का कोई विवाद नहीं चाहते थे इसलिए हमने एक बारनी पांच पांच बार आपका अप्रूवल लिया है सर मार्च के महीने में हमारी योजना पे आपकी सरकार ने कुछ आपतियां लगाई हमने आपके सारे अबजेक्शन पूरे कर दिये जैसे हमने इस योजना का नाम मुख्यमंत्री घरघर राशन योजना रखा था आपने objection लगाया कि हम इसी होजना का ना मुख्यमंतरी के नाम से नहीं रख सकते हमारा मकसद अपना नाम चमकाने का नहीं था हमारा एक ही मकसद था किसी भी तरह से ये scheme लागू हो और गरीबों को उनका राशन मिलने लगे हमने आपकी बात मान ली हमने scheme से नाम ही अटा दिया और भी आपने जितने objections किये हमने सारे मान लिये इस सब के बावजूद भी आप कहते हो हमने आपकी approval नहीं ली और कैसे approval लेते हैं सर अब और कैसे approval लें इस सब के बाद भी आपने ये scheme खारिज कर दी क्यों सर लोग पूछ रहे हैं अगर इस देश में पीजा की होम डिलिवरी हो सकती है बर्गर की होम डिलिवरी हो सकती है स्मार्ट फोन और कपड़ों की भी होम डिलिवरी हो सकती है तो फिर गरीबों के घरों में राशन की होम डिलिवरी क्यों नहीं होनी चाहिए सारा देश चाहता है आपने ये स्कीम खारिज क्यों की सर आपने ये भी लिखा है कि चूंकि राशन दुकानदारों ने दिल्ली हाई कोट में इस योजना के खिलाफ केस करक्खा है इसलिए ये स्कीम खारिज की जा लिया इस बात पे आप स्कीम कैसे खारिज कर सकते हैं ये राशन दुकानदार इस योजना के खिलाफ हाई कोट से स्टे लेने गए थे हाई कोट ने इने स्टे देने से मना कर दिया जब हाई कोट ने इने स्टे नहीं दिया तो आपने इस स्कीम पे स्टेक कैसे लगा दिया आपको इन राशन वालों से इतनी हमदर्दी क्यों है अगर आप राशन माफिया के साथ खड़े होंगे सर तो इस देश के गरीब लोगों के साथ कौन खड़ा होगा दिली के उन 70 लाख गरीब लोगों का क्या होगा जिनका हर महीने ये राशन माफिया राशन चोरी कर लेता है उन 20 लाख गरीब परिवारों की कौन सुनेगा और एक बात उस हाइकोट के केस में केंदर सरकार भी पाटी है कोट में केंदर सरकार ने अपना जवाब दाखिल किया है क्या कहा है कोट में केंदर सरकार ने केंदर सरकार ने कोट में हमारी इस योजना के खिलाफ एक भी आपत्तिनी की है जब कोट में आपको हमारी योजना के खिलाफ कोई आपत्तिनी है तो फिर कोट के बाहर अब इस योजना को खारिज क्यूं किया जा रहा है ये करोना का बहुत कठिन समय है मैं कई ऐसे लोगों को जानता हूँ जो करोना होने के डर से राशन लेने नी जाते राशन दुकान पर भीड़ लगती है लोगों को लगता है कि अगर वो राशन लेने गए तो उन्हें करोना हो जाएगा तो सब गरीब लोग हैं सर इनमें कई लोग करोना काल में अपनी नौकरी खो चुके हैं उनके घर में अब खाने को नहीं है अगर हम उन्हें इनके घर तक राशन पहुचाना चाहते थे तो इसमें आपको क्यों आपती है कहा जा रहा है कि तीसरी लहर बच्चों पे भारी पड़ेगी अगर उनके माता पिता को राशन दुकान पे भीड की वज़े से करोना हो गया तो उनके बच्चे भी तो फिर करोना ग्रसित हो जाएंगे मुझे तो लगता है सर की करोना काल में केवल दिल्ली नहीं बलके पूरे देश में घर घर तक राशन पहुचाने की इस योजना को लागू कर देना चाहिए ये दुकाने सुपर स्प्रेडर हैं राशन के दुकानों पे लगने वाली भीड से बचा जा सकेगा कितने ऐसे बुजूर गैसर जो राशन के दुकान से राशन लेने नहीं जा सकते कितने ऐसी गर्वती महिला हैं जो राशन के दुकान से राशन नहीं ला सकती अगर हम उनके घर राशन पहुचाना चाहते हैं तो इसमें क्या समस्या है केंदर सरकार के कुछ आफिसर कह रहे हैं कि इस स्कीम के खारिज होने का असली कारण ये है क्योंकि एक केंदर सरकार का राशन है ये योजना लागू करके दिल्ली सरकार को इसका श्रे क्यों मिलना चाहिए सर यकीन मानिये ये काम में रत्ती भर भी क्रेडिट के लिए नहीं कर रहा मेरा सिर्फ एक ही मकसद है किसी भी तरह गरीबों को उनका पूरा राशन मिले आप प्लीज मुझे ये लागू कर लिए दिजिए सारा क्रेडिट आपका सारा श्रे आपका मैं खुद सारी दुनिया से कहूंगा ख़ड़ाओ के कि ये योजना मोदी जी ने लागू की है और फिर ये राशन ना आपका है ना मेरा है ये राशन ना आम आदमी पार्टी का है ना भाजपा का है ये राशन तो इस देश के लोगों का है और इस राशन के चोरी रोकने के जिम्मेदारी हम दोनों की है इस वक्त देश बहुत भारी संकट से गुजर रहा है ये वक्त एक दूसरे का हाथ पकड़ के मदद करने का है ये वक्त एक दूसरे से जगडने का नहीं है लोगों को लगने लगा है कितनी मुसीबत के समय भी केंद्र सरकार सबसे जगड रही है आप मम्तादीदी से जगड रहे हैं जारखन सरकार से जगड रहे हैं आप लक्षोदीप के लोगों से जगड रहे हैं महारश्टर सरकार से लड़ रहे हैं दिल्ली के लोगों से लड़ रहे हैं किसानों से लड़ रहे हैं लोग इस बात से बहुत दुखी हैं सर कि केंद्र सरकार सबसे लड़ेगे ऐसे देश कैसे चलेगा आप हम सबसे क्यों लड़ रहे हैं हम सब आपके ही हैं हम सब भारतवासी हैं ऐसे में हम सब आपस में लड़ेंगे तो करोना से कैसे जीतेंगे हमें आपस में नहीं लड़ना हम सब को मिलके करूना से लड़ना है कल सब लोग अख़बारों की ये हेडलाइन पढ़ना चाते हैं मोदी जी ने दिल्ली सरकार के साथ मिलके दिल्ली के हर गरीब के घर राशन पहुँचाया ये पढ़ना चाते हैं लोग लोग टीवी चैनलों पे ये ब्रेकिंग न्यूज देखना चाहते हैं कि मोदी जी और केजरी वाल ने मिलके दिल्ली के लोगों के गरीब लोगों के घरों तक राशन पहुंचाया लोग ये खबर पढ़ना चाहते हैं सर लोग ये खबर सुनना चाहते हैं लोग ये नहीं सुनना चाते कि केंदर सरकार ने फिर से दिल्ली सरकार से जगडा कर लिया, कि केंदर सरकार ने फिर से दिल्ली सरकार की एक और अच्छी योजना पे रोक लगा दी, मैं हाथ जोड़ के, दिल्ली के सत्तर लाख गरीब लोगों की ओर से आपसे विंती करता हू सर प्लीज इस योजना को मत रोकिए ये राष्टर हित में हैं इसे होने दीजिए आज तक राष्टर हित के सभी कामों में मैंने आपका साथ दिया मैंने हमेशा काए कि राष्टर हित के किसी भी काम में राजनीती नहीं होनी चाहिए अगर कोई विपक्षी पार्टी की सरकार भी राष्ट्रहित में कोई काम करती है हम उसका साथ देते हैं राष्ट्रहित के इस काम में आप भी हमारा साथ दीजिए सर्थ अभी तक की सरकारों ने देश के गरीब लोगों को 75 साल तक राशन की लाइन में खड़ा रखा इन्हें और अगले 75 साल राशन के लाइनों में खड़ा मत कीजिए सर नहीं तो ये लोग मुझे और आपको कभी माफ नहीं करेंगे